सीरियो शोरी और अनोकी की कहानी में अनोकी लेने वाली ये बहुती बड़ा फैसला जो कि शोरी के भी अगेंस्ट होगा और बड़ी मा और बड़े पापा दोने खुश नज़र आएंगे लेकिन वो सारी बाजी उल्टे भी पड़ जाएगी आने वाल एपिसोड में आप देखेंगे कि शोरी सब लोगों के बड़े पापा के खिलाप जाकर वालोग चचों के खिलाप जाकर कोईलने इस कमेंटी की परमिशन से अनोकी को जॉब दिलवा देता है अनोकी काफी खुश हो जाती है और जैसे शोरी घर आता है उसके लिए सब्प्राइज प्लान करती है दोना में रॉमेंटिक जिन दिखाया जाता है और अनोकी बहुत प्यार तरीके से उसे धन्यवाद करती है तो वही सुबह मीटिंग है और शोरी पहले ही निकल जाता है और अनोकी बड़ी मा कामों में फशा लेती है और अनोकी को जबड़दस्ती उसे लेट लेह देती और दूसी त्रफ मीटिंग में बड़े पापा को चांस मिल जाता है अनोकी के खिलाप बोलने है और घ्या था कि मेयनत पूरी जिम्मेदारिया वं नहीं भावाएईगी औ और ऐसा वो बड़ी मा और गड़े पापा दोनों मिलकर अनोखी के लिए एक के बाद एक प्रॉब्लम्स खड़ी करने कोशिश कर रहे होते हैं और ऐसा ही होता है जब तक अनोखी पहुंसती है वहां पर सब लोगों के सामने पहले ही शोरे की बहुत बुरी इंसल्ट हो जाती है और नहीं पर अब अनोखी को बड़े पाप और बड़े मा दोनों ही कहते है कि तुम सारे डोकिमेंस अपने ले आओ तो वह कहती है क्यों है यह सब क्यों और वह इसकी बुरी इंसल्ट भी करती है कि तुम्हारे पासपोर्ट बगर तो होगा ही नहीं लेकिन दभी शोरे पूरिये सारे डोकिमेंस लेकर आ जाता है और अब उसका नाम जबरवाल किया जायेगा भल्ला से और ये बात अनोखी को पसन्द नहीं आती है और अनोखी इस बात के अगेंस जाती है और शोरे के भी खिलाफ जाती है और शोरे को भी यह चीशी लगती है कि हां सबर वाल तो भूपाई है, अब ज़रूर हो लेकिन तुम्हारी प्रॉपर्टी मी होंगे तुम्हारे हाँ नाम को हर जगे चोड़ा जाए तो आनोकी इस बात के खिलाफ हो जाती है और अब वो अपना नाम बिल्कुल नहीं बदलने बाली और अब शोरी इस बात को सुल जाने के लिए अपने नाम के आगे भी भला लगाएगा यानि वो दोनों ही एक दूसरे का सन्नेम यूज़ करने वाले हैं और एक प्यार की नई मिसाल काइम करेंगे जोकी बड़े पप और बड़े मां दोनों की ही चाल उल्टी पड़ जाएगी कि शोरी तो हमेशा अनोखी की बातों में आ जाता है तो वहीं आने वारे एपिसोर्ड में एक के बाद एक प्रॉब्लम से दोनों खड़े करती नज़र आएंगे और अनोखी इनका मोतोर जवाब देगी